अध्यक्ष मोदे है, हैदराबाद की युए घटना घटित हुई है मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा और कोई दूसरा और मानिवी एक कृत्य नहीं हो सकता और अध्यक्ष मोदे सच मुझ जैसा सभी मानिश्वस्यों ने कहा है यह सारा देश इस घटना को लेकर समसार हुआ है सभी आहत हुए है और मैं देख रहा हूँ कि सदन में चाहे किसी भी दल्ब से सम्मझत हुआ हूँ सब ने इस घटना की जहां भरतना की है वहीं पर यह भी अपिक्षा की है इसमें जो भी अपरादी है उसे कठोर से कठोर दल्ले दिया जाना शाहिए और आप भी जानते हैं अड्यक्ष मौदे की जब नर्वेया कांट हुआ था तो नर्वेया कांट के बाद एक कठोर कानून बना था और लोगों ने उस समय यहमान लिया था कि साथ इस घटनाओं में काफी हद तक कमी आएगी लेकिन उसके बाद भी उसी प्रकार के जो जगन ने क्रिक्ट हो रहे है तो इस सम्मन में मैं कहना शाहूंगा अड्यक्ष मौदे कि सदन मेरी आप चर्चा कराना शाहते हैं कोई आपती नहीं होगी सारे सदन की भावनाओं को देखकर इस प्रकार की घटना के लिए जो भी जब्मेदार है जो भी अपराद ही हैं उनके खिलाब कठोरतम कारवाई करने के लिए जो भी प्राविजन करना होगा ये सरकार वब प्राविजन करने को तयार है लेकिन ये आप के उपर जख्षमोडन दर्वर करता है कि आप चर्चा कराना शाहते हैं चर्चा कराईए सुझाओ सुझाओ सबन के आने लिए किसी भी सूरत में जख्षमोडन सच मुझ मैं यह कहना चाहता हूं मेरे पास सब्द नहीं है कि जिन सब्दों के माद्धम से इस घर्टना की में भरसना करना हम सभी आहत इसले मैं आप के उपर छोड़ता हूं कि आप सारी सभी सदस्दों के भावनाओं से अउगत हुए हैं आप यह फैसला करें चर्चा कराना चाहते हूं तो चर्चा कराएं और जिस भी प्रकार का कखुर कानून बनाने पर सहमत ही बनेगी हम उस प्रकार का कानून बनाने को तयार हैं